गाइस, ये जो RSH formula है जिसकी मैं बात कर रहा था एक दो दिन पहले, ये बहुत ही गजब का फॉर्मूला है। ट्रस्ट मी, अगर इसको आपने अपनी trading स्टाइल में शामिल कर लिया इस फॉर्मूले को, तो बहुत सारी विनिंग ट्रेड्स आपकी बननी स्टार्ट हो जाएंगी, ओवर trading खत्म हो जाएगी, होल्ड करना स्टार्ट कर लोगे ट्रेड को कि मैं मैक्स profit के लिए, क्योंकि ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है हम ट्रेडर्स का, सबसे बड़ा प्रॉब्लम है ओवर trading और पोजीशन को, विनिंग पोजीशन को होल्ड ना कर पाना, मतलब कि प्रॉफिटेबल पोजीशन को होल्ड ना कर पाना, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग loss वाली पोजीशन को होल्ड कर लेते हैं लेकिन विनिंग पोजीशन को होल्ड नहीं कर पाते। तो ये जो RSH formula है ये आपका आज ये प्रॉब्लम जो है सॉल्व कर देगा। इसको पूरा देखना, मैं आपको थोड़ा सा वीडियो बड़ा हो सकता है, लेकिन अगर आपने वीडियो पूरा देखा, not only देखा, देखने से कुछ नहीं होगा, ध्यान रखना, देखने के बाद जब trading करोगे तो इस फॉर्मूले को लिख के रख लेना, लिख के रख लेना कि मुझे इस पे काम करना है। फिर आप देखना और मुझे बताना कि अगले एक हफ्ते में क्या रिजल्ट्स आपको मिले हैं। चलिए शुरू करता हूं। उससे पहले मैं अपने बारे में बता दूं, मैं हूं प्रदीप भदौरिया और आप देख रहे हैं vinbullindia का एक और एजुकेशनल वीडियो। शुरुआत करते हैं और जानते हैं इस फॉर्मूले के बारे में वन बाय वन। इस फॉर्मूला को समझने के लिए आपको तीनों डिवाइड करना पड़ेगा, मतलब आर, एस और एच, इन तीनों को डिवाइड करना पड़ेगा। मैं पहले आपको आर का बताता हूं कि आर से आप कैसे काम करेंगे, फिर एस से कैसे काम करेंगे और फिर एच से कैसे काम करेंगे। तीनों को मैं वन बाय वन आपको बताता हूं। तो पहले आर से समझ लेते हैं कि आर से मतलब क्या है। यहां पे ये जो आर आपको दिख रहा है, इससे मतलब क्या है। आर का जो मतलब है वो है राइट टाइम एंट्री। क्या है? R I G H T time E N T R Y, right time entry, ये मतलब है आपका आर से। अब राइट टाइम एंट्री कैसे निकलेगी? <clears throat> राइट टाइम एंट्री आपने अगर देखा हो तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ये करते हैं कि मार्केट ओपन हुआ, मार्केट ओपन हुआ और मान लो मैं 10 बजे के आसपास मार्केट में एंटर हुआ, 10 एएम पे, ठीक है, इस टाइम पे मैं मार्केट में एंटर हुआ। अब मुझे ये नहीं पता है कि ये जो प्रीमियम है, इन केस मान लो आज मार्केट ऊपर ट्रेड कर रहा है, मैं मान के चलता हूं कि मार्केट ऊपर की साइड में ट्रेड कर रहा है, ठीक है, यहां पे कहीं इस तरीके इस, इस पे आपको ये तो दिख गया कि मार्केट पॉजिटिव है, कॉल साइड के प्रीमियम ऊपर जा रहे हैं, ठीक है, कॉल साइड के जो प्रीमियम है वो ऊपर जा रहे हैं, ये तो आपको दिख गया। लेकिन आपको ये नहीं पता कि इस सीई वाले प्रीमियम में बाई तो सीई ही करना है क्योंकि मार्केट ऊपर है, लेकिन इस सीई वाले प्रीमियम का क्या राइट टाइम एंट्री है?
क्या राइट टाइम एंट्री है? मतलब कि हम जब भी मार्केट में आते हैं और ये देखते हैं कि मार्केट ऊपर ट्रेड कर रहा है या नीचे ट्रेड कर रहा है, तो क्या हमारा जो प्रीमियम है जो हम बाई करना चाहते हैं, मैं एक एग्जांपल देता हूं, मान लेता हूं nifty का 22,700 का कॉल मैंने अपनी वॉच लिस्ट में लगा लिया, ठीक है। ये प्रीमियम, इसका जो प्रीमियम है वो मान लेता हूं हंड्रेड रुपीज पे ट्रेड कर रहा है, ठीक है। अब क्या ये हंड्रेड रुपीज पे सही राइट टाइम एंट्री है क्या? ये ये जानना है आपको कि हंड्रेड रुपीज पे ट्रेड तो कर रहा है, क्या मेरी ये राइट टाइम एंट्री है? वो ये आर रिजॉल्व कर देगा। अभी अभी देखते रहिए वीडियो, ये आर जो है आपका रिजॉल्व कर देगा, ये आपको बता देगा कि आपकी राइट टाइम एंट्री है या रॉन्ग टाइम एंट्री है, ये बता देगा। आपने मार्केट तो देखो, अब ये तो बच्चा भी समझ लेगा कि मार्केट पॉजिटिव है तो कॉल बाई करना है, नेगेटिव है तो पुट बाई करना है, तो सब सब जान गए अब। लेकिन अभी एक कंफ्यूजन ये है कि क्या मेरी जो एंट्री है वो राइट टाइम हो रही है, राइट प्राइस पे हो रही है, राइट टाइम के साथ साथ राइट प्राइस पे। राइट टाइम का मतलब यहां पे प्राइस है, ये ध्यान देना, राइट टाइम का मतलब वो घड़ी का टाइम नहीं है, राइट टाइम का मतलब प्राइस है। तो ये जो प्राइस है आपका हंड्रेड रुपीज का, क्या इस ये प्राइस मेरा सही है, इस पे मुझे एंट्री लेनी चाहिए? यही रिजॉल्व होगा आपका आर से। तो चलिए मैं इसको पहले रिजॉल्व करता हूं आपका, और <clears throat> इसके दो मेथड बताऊंगा चार्ट पे चल के कि पहले आपको कैसे ये पता करना है कि ये जो टाइम है प्राइस का या प्राइस की वैल्यू है वो सही है मुझे बाई करने के लिए। मैंने ये तो पता कर लिया कि मार्केट ऊपर है, मुझे कॉल में एंट्री लेनी है, कॉल बाई करना है एज अ ऑप्शन बायर, लेकिन किंतु परंतु बंधु ये टाइम सही है या ये प्राइस सही है? टाइम से जो मतलब है वो प्राइस है, ध्यान देना इस बात का। तो चलिए आप चार्ट पे चलते हैं और चार्ट पे समझते हैं कि मुझे कैसे ये पता चलेगा कि ये सौ रुपए पे जो मैं खरीदने जा रहा हूं ये सही है या गलत। तो लेट से मार्केट में घुस गए हैं, मार्केट देख लिया कि मार्केट पॉजिटिव है, कॉल साइड बाई करना चाहिए, प्रीमियम भी लगा लिए। देखिए प्रीमियम कौन सा लगाए हैं, प्रीमियम लगा लिए 22,700 का, ठीक है। ये आप मतलब कि ये एक एग्जांपल है, आप जिस दिन ट्रेड करोगे उस दिन कुछ और प्रीमियम होगा, इंपॉर्टेंट वो नहीं है। इंपॉर्टेंट मैं यहाँ पे एग्जांपल के तौर पर बता रहा हूं, इंपॉर्टेंट ये है कि आपको उस पर्टिकुलर प्राइस पे, जैसे मान लेता हूं मैं 12 बजे मैंने मार्केट में एंट्री ली, ठीक है, 12 पीएम पे मैंने मार्केट में एंट्री ली, या मान लेता हूं मैं सुबह ही नौ बज के पंद्रह मिनट पे मैंने एंट्री ले ली, ठीक है। एंट्री लेने का मतलब मैंने मार्केट ओपन कर लिया और ये प्रीमियम एक सौ सत्तर रुपए पे ट्रेड कर रहा है। आपको ये दिखता है कि एक सौ सत्तर रुपए पे ट्रेड कर रहा है, पर क्या ये सही है एंट्री लेने के लिए? इसकी वैल्यू जो है सही है? कहीं ऐसा तो नहीं कि इस प्रीमियम की वैल्यू एक सौ बीस रुपए थी होनी चाहिए मेरी एंट्री पे, मतलब कि ये एक सौ बीस पे इसकी एंट्री बनेगी। कहीं ऐसा तो नहीं कि इसकी एंट्री एक सौ चालीस पे बनेगी, कहीं ऐसा तो नहीं एक सौ सत्तर में ओवरबॉट है, मैं यहां पे बाई करूं और ये नीचे चला जाए।
यही प्रॉब्लम है, यही प्रॉब्लम है हमारे सबसे बड़ी कि हम फंस जाते हैं। बहुत बार आपने देखा होगा कि हम फंस जाते हैं, जैसे ही बाई करते हैं और प्राइस हमारा नीचे चला जाता है। तो वो आपका जो आर है, जो मैंने बताया राइट टाइम एंट्री, वो अभी रिजॉल्व करेगा इसी चार्ट पे। कैसे करेगा वो मैं बताता हूं। अब लेट से आपने कोई भी प्रीमियम लगा लिया, आपने ये तो ऑब्जर्व कर लिया कि मार्केट पॉजिटिव खुल गया है या नेगेटिव खुल गया है, ठीक है, दो में से एक ही काम होता है, या साइडवेज है, तीन। तो अब मैं जो बाई करना चाह रहा हूं उसको मैं देख लेता हूं कि क्या वो सही टाइम पे है, और अगर वो सही टाइम पे नहीं है तो मैं क्या करूंगा, रुक जाऊंगा, मैं वेट करूंगा उसका सही टाइम पे आने का, मतलब कि उस प्राइस की वैल्यू को सही जगह पे आने का मैं वेट करूंगा। ये चीज है। अब कैसे पता करेंगे ये, अब ये कैसे पता करेंगे कि साहब ये जो 170 रुपए का है अभी प्रीमियम, ये सही है या गलत है, और मैं यहां पे बाई करूं फंस जाऊं, कहीं ऐसा तो नहीं नीचे आएगा ये, कहीं ऐसा तो नहीं कि यहीं से उड़ जाएगा, सही टाइम है। इसको कैसे पता करना है, इसके लिए आप दो काम कर सकते हो। इसके लिए आप दो काम कर सकते हो। पहला काम, आपको अपने चार्ट पे इंडेक्स नहीं लगाना है, प्रीमियम लगा लेना है। प्रीमियम लगा लेना है सबसे पहले आपको, जो भी आप प्रीमियम बाई करना चाहो, out of money, in the money. वैसे मेरा सजेशन ये रहेगा कि आप हमेशा इन द मनी में रहो तो ज्यादा अच्छा है। इन द, इन द मनी सबसे बेस्ट है। इन द मनी में क्या होता है कि प्रीमियम थोड़ा साइडवेज मार्केट में भी गलता नहीं है आपका। तो हम क्या करेंगे, इसमें दो काम करेंगे। पहला काम ध्यान से आप सुनना, यहीं पे आपका ये आर जो है ना, आर यहीं पे रिजॉल्व होने वाला है, राइट टाइम एंट्री यहीं पे रिजॉल्व होने वाला है। तो आपको ध्यान से देखना है। पहला हमारा काम क्या होगा कि सबसे पहले इसी प्रीमियम के चार्ट पे, इसी प्रीमियम के जो भी आप बाई कर रहे हैं उसी प्रीमियम के चार्ट पे हम जाएंगे सीधा एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। किस टाइम फ्रेम पे, ध्यान देना, एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। यहां जो 5 मिनट्स का लगा है, हम सीधा इस पे चले जाएंगे 1 आवर के टाइम फ्रेम पे। कुछ इस तरीके से आपको चार्ट दिखाई दे रहा है। इसको थोड़ा ऐसा हल्का कर लो ताकि आपकी सही से आपको समझ आ जाए। अब देखिए, इसमें आप देख रहे, देख पा रहे होंगे कि ये प्रीमियम आपका कई बार ऊपर गया और कई बार नीचे आया। यहां पे देखिए, नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया और फिर नीचे आया और फिर ऊपर गया। ये पिछले 3 से 4 दिन का चार्ट दिख रहा है आपको। तो ये प्रीमियम कई बार ऊपर नीचे हुआ है। अब इसमें जो यहां बाई किया होगा यहां फंस गया होगा, क्यों? प्रीमियम नीचे आया। यही तो है बात, तो यही है कि right time entry, right price entry, right price entry क्या है? कोई यहां बाई कर लिया होगा, मान लो इसको 220 के आसपास, ट्रैप हुआ होगा कि नहीं हुआ होगा? क्योंकि नीचे आया, आपको नहीं हो, आप ये वीडियो देख लेंगे ना पूरा तो नहीं होंगे ट्रैप, आपको पता चल जाएगा कि इसकी एक्चुअल वैल्यू कहां पे है एंट्री लेने की। यही है। <clears throat> चलिए अब नेक्स्ट प्रोसेस क्या है, हमने एक घंटे का टाइम फ्रेम लगा लिया। एक घंटे के टाइम फ्रेम लगाने के बाद हमें क्या करना है, आपको ट्रेंड लाइन लगानी आती है पहले ये बताइए, कमेंट करके बताइए आपको ट्रेंड लाइन लगानी आती है? अगर नहीं लगानी आती तो फिर दूसरा भी मैं बताऊंगा आपको अभी सोल्यूशन। पहले ट्रेंड लाइन का बताता हूं कि कैसे हम इसको ऑब्जर्व करेंगे। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ट्रेंड लाइन को उठाएंगे और बैक से जो जितना बैक आप उठा के देखना चाहो, जैसे मान लेता हूं मैं यहां से, यहां से प्रीमियम ये उठा था, कहां से, इस जगह से, यहां से ये प्रीमियम उठा था और फिर कहां तक गया है, ये देखिए आप, यहां तक गया है। ये ऐसे कुछ इस तरीके से आपकी एक ट्रेंड लाइन यहाँ पे लग गई, लग गई। अब आप यहाँ पे देखें तो आपको कई टच मिल रहे हैं, इस इस प्रीमियम पे कई टच मिल रहे हैं आपको, कई टच मिल रहे हैं पिछले एक मतलब पिछले, अब इसमें भी एक कंफ्यूजन है बहुत लोगों की होगी कि सर ये बताइए कितने दिन, अब यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे तो सर ये आ रहा है दो दिन पुराना प्रीमियम का चार्ट, उससे मतलब नहीं है। मतलब ये है कि एक घंटे का ट्रेंड लाइन आपको एक घंटे के चार्ट टाइम फ्रेम पे ट्रेंड लाइन कुछ इस तरीके से आपको लगानी है, कुछ इस तरीके से, जहां पे आपको मोटा मोटी तीन चार टच कम से कम मिल जाए। जैसे कि मान लेता हूं मैं, एक टच यहां मिल गया, ठीक है, एक टच यहां मिल गया, ठीक है, एक टच मोटा मोटी यहां मिल गया, एक टच यहां मिल गया, एक टच यहां मिल गया। अब इससे क्या पता चल रहा है बताइए, इससे पता क्या चल रहा है? इससे पता ये चल रहा है कि ये प्रीमियम जब जब आता है ट्रेंड लाइन के करीब, सपोर्ट लेके ऊपर चला जाता है, फिर आता है, फिर ऊपर चला जाता है, फिर आता है और फिर ऊपर चला जाता है। तो ये क्या है, ये सपोर्ट है इस प्रीमियम का। मतलब कि अगर ये प्रीमियम इस सपोर्ट के नीचे गया तो फिर इसकी लाश मिलेगी। क्या मिलेगी? लाश, डेड बॉडी हो जाएगी, ये मर जाएगा अगर इसके नीचे गया, बहुत भारी लॉस कराएगा। लेकिन ये जो यहां पे जो ट्रेंड लाइन एक घंटे की दिख रही है आपको, ये आपका प्रीमियम का सपोर्ट है, ठीक है, ये आपका प्रीमियम का सपोर्ट है। तो अब आपने क्या देखा, आपने यहां पे देखा कि मुझे यहां पे एक बढ़िया सा सपोर्ट नजर भाई साहब आ रहा है, ठीक है, बढ़िया सा यहाँ पे एक सपोर्ट ऐसे ट्रेंड लाइन मैंने लगाई थी और उस पर अच्छा सपोर्ट नजर आ रहा है। अब यहाँ पे आप प्राइस देख लो, इसका प्राइस सपोर्ट कहाँ ले रहा है, इसका प्राइस का सपोर्ट ले रहा है नियर अबाउट यहीं पे कहीं पे 157 और 160 के आसपास। तो अब यहाँ पे मेरी राइट एंट्री क्या निकल रही है बताइए, कमेंट करके बताइए कि मेरी यहाँ पे right entry as per trend line क्या निकल रही है। 160 रुपए के आसपास फेयर वैल्यू है इस प्रीमियम की। कितने पे? 160 रुपए के आसपास। मैं इसको थोड़ा सा इससे लिख के आपको बताता हूं, 160 के आसपास इस प्रीमियम की जो वैल्यू है वो फेयर है। क्यों? क्योंकि एक घंटे की ये जो ट्रेंड लाइन यहाँ पे मुझे दिख रही है बनते हुए, ये इसका बहुत अच्छा सपोर्ट है और उसी के आसपास ये प्रीमियम है। अभी खत्म नहीं हुआ, अभी बहुत है इसमें। तो इसकी मैंने क्या किया, एक चार्ट अपना बनाया या पेपर बनाया, उस पर लिख लिया कि इस प्रीमियम की जो फेयर वैल्यू है वो यहां पे बाई करने लायक है 160 रुपीज के आसपास। अभी ट्रेड कर रहा है 170, तो मैं 10 रुपए का फालतू में क्यों रिस्क लूं बताइए। ये 160 पे आएगा, 160 के आसपास आएगा, मैं एंट्री ले लूंगा। अब दूसरा एक फैक्टर कि गुरुजी 160 पे नहीं आया तो 170 से ही उड़ गया ऊपर सीधा, तब क्या करेंगे? तब तो एंट्री मिस हो जाएगी। उसके लिए भी इलाज है, उसके लिए भी इलाज है, परेशान मत होइए। तो पहला काम आपने क्या किया, एक घंटे का टाइम फ्रेम लगाया आपने और उस पे आपने एक सपोर्ट लाइन ऐसे ड्रॉ कर ली ट्रेंड लाइन की, ठीक है। ये पहले ट्रेंड लाइन का बता रहा हूं, उसके बाद एक और मैं आपको बताऊंगा ईएमए जो कि जो कि आपकी बहुत अच्छी हेल्प कर पाएगा, है ना। लेकिन ट्रेंड लाइन यूज करना स्टार्ट कर दीजिए, ज्यादा बेहतर है। तो आपको यहाँ पे पता चल गया कि भाई इसका सपोर्ट एक सौ साठ रुपए के आसपास है, और अगर ये एक सौ साठ के नीचे गया, अगर ये एक सौ साठ के नीचे गया मतलब मैं डूबने वाला हूं, मेरा लॉस होने वाला है। एक चीज ये भी पता चल गई हमें, अगर ये एक सौ साठ के नीचे गया तो मैं डूबने वाला हूं। तो मैं यहां पे क्या कर सकता हूं, स्टॉप लॉस नाम की जो चिड़िया है ना उसको फॉलो कर सकता हूं एक सौ साठ रुपए के आसपास। तो पहला काम आपका ये हो गया। आइए अब दूसरे दूसरे काम की तरफ चलते हैं। दूसरा क्या करना है हमें, अब दूसरा काम हमें ये करना है कि हमें एक घंटे के बाद, एक घंटे के बाद मेरा ऑब्जर्वेशन ये कहता है कि पांच मिनट से, पांच मिनट से अच्छा ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन करने के लिए जो टाइम फ्रेम है इंट्राडे के लिए वो पंद्रह मिनट का है। तो हम क्या करेंगे, सीधा पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे चल देंगे। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे जाने के बाद वहां पर भी हम एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करेंगे एंट्री बनाने के लिए। तो मैं ऐसे पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे गया और पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे जाने के बाद एक ट्रेंड लाइन यहाँ पे भी मैं ड्रॉ करूंगा, जिससे कि मुझे ये पता चलेगा। बैक से ऐसे उठा लो जहां से आपको डिप दिखाई दे, ध्यान देना जहां से भी आपको पुराना डिप दिखाई दे जाए जो कि प्रीमियम का डिप हो, उसको कुछ इस तरीके से लेके और कुछ इस तरीके से आप ऐसे अपना लगा लीजिए, ठीक है, ट्रेंड लाइन, जिससे कि आपको ये एक आइडिया हो जाएगा कि ये प्राइस जो है, इस पर्टिकुलर प्राइस जो है, पर्टिकुलर प्रीमियम की जो प्राइस है वो यहां से बार बार वापस जा रही है, मतलब कि ये एक सपोर्ट है। अब ये ट्रेंड लाइन यहां पे ऐसे दिख रहा है मुझे। अब यहां पे मैं एंट्री कैसे बनाऊं, तो एंट्री के लिए अब अब ध्यान देना, यही है right time entry. Right time entry का जो पूरा निचोड़ है वो यहीं पे है। अब मेरी राइट टाइम एंट्री कैसे बनेगी, पहला आप देखो कि ये प्रीमियम नीचे आया, ठीक है, प्रीमियम नीचे आया, यहीं पे सपोर्ट लिया। अगर मैं एक घंटे की ट्रेंड लाइन भी लगी रहने दूं तो वो भी यहीं पे सपोर्ट बन रहा है, बन रहा है। उसके बाद फिर प्रीमियम ऊपर गया और फिर प्रीमियम यहां पे आया, यहां से फिर सपोर्ट ले गया जी, फिर ऊपर आया और फिर थोड़ा सा नीचे आया, फिर यहां पे सपोर्ट ले गया, हैमर बना गया और उसके बाद ये ऊपर चला गया, ऊपर चला गया, ठीक है। तो अब एक चीज क्या पता चल रही है कि ये सपोर्ट जो है 15 मिनट टाइम फ्रेम पे भी अच्छा दिखाई दे रहा है आपको प्रीमियम का, जो कि 160 रुपीज के आसपास है। क्लियर है? आइए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब एंट्री कैसे लेनी है? अब एंट्री लेने के लिए आपको एक मेथड और यूज करना है। पहले तो आपने ये जान लिया कि इस प्रीमियम का सपोर्ट कहाँ है, ये आपको जानना बहुत जरूरी है। देखो इतना कैलकुलेशन करके जब आप ट्रेड करोगे ना, ट्रस्ट में इतना कैलकुलेशन करके जब भी ट्रेड करना स्टार्ट करोगे, कल से ही देख लो आप करके <coughs> जो कैलकुलेशन आप करना स्टार्ट कर दोगे ना, उसमें आपको सोचने की बहुत टाइम मिलेगा। आपको कहते नहीं, सोच समझ के बोल, सोच समझ के बोल। अगर सोच समझ के बोलेगा तो सही बोलेगा, जल्दबाजी में बोल देगा तो कुछ भी अनाप शनाप बोल देगा। इसलिए कहा गया है सोच समझ के बोल। ऐसे ही सोच समझ के ट्रेड लो। अगर जल्दबाजी में ट्रेड लोगे तो कहीं भी घुस जाओगे, कहीं भी एंट्री ले लोगे, लेकिन सोच समझ के कैलकुलेशन करके, ये जो मैं फॉर्मूला बता रहा हूं इस फॉर्मूले का कैलकुलेशन करो एवरी प्रीमियम में, चाहे एंट्री लो या न लो, बाई करो या ना करो, लेकिन इस फॉर्मूले का कैलकुलेशन एक पांच मिनट भी नहीं लगने यार, दो मिनट के अंदर ये फॉर्मूला, ये आप कैलकुलेशन कर लोगे। प्रीमियम का क्या क्या करना है, फ्री प्रीमियम का चार्ट लगाया खटाक से, और प्रीमियम का चार्ट लगाने के बाद आपने ट्रेंड लाइन एक घंटे पे ड्रॉ की, फिर पंद्रह मिनट पे शिफ्ट किया, पंद्रह मिनट पे ट्रेंड लाइन एक ड्रॉ की, पता चल गया आपको। कैसे पता चला कि ये तो सपोर्ट हो गए यहाँ पे, बहुत बढ़िया इस प्रीमियम के, ठीक है, बढ़िया दिखाई दे रहा है। अब एक चीज ये भी हमें पता चल गई कि हमारा जो स्टॉप लॉस है वो क्या निकल के आ रहा है, इसका 160, 160। आ, और जो भी आप प्रीमियम लगाएंगे जिसमें भी आप ट्रेड लेंगे उसका अलग स्टॉप लॉस होगा, पर मैं इसका एक एग्जांपल बता रहा हूं इस तरीके से, ठीक है। ट्रेंड लाइन का भी हो सकता है आपको नए जो बिगनर्स हैं उनको ट्रेंड लाइन लगानी ना आती हो, नहीं समझ आ रहा है। अब मैं अभी एक ईएमए भी यूज करके बताऊंगा आपको इसी में, उससे भी आपको पता चल जाएगा। आइए अब जरा एंट्री का, एंट्री का मामला देखते हैं कि एंट्री कहाँ बनेगी, ठीक है। तो एक तो हमें ये पता चल गया। अब आइए नेक्स्ट चलते हैं कि हमें एंट्री कैसे बनानी है इस पर्टिकुलर प्रीमियम में। अब हम नेक्स्ट काम क्या करने वाले हैं, नेक्स्ट एक 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे, 15 मिनट के ही टाइम फ्रेम पे ऊपर से एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे। ऊपर से एक ट्रेंड लाइन को हम ड्रॉ करेंगे, ध्यान देना ऊपर से करेंगे। क्यों? आ, क्योंकि ये एक इस प्रीमियम का रेजिस्टेंस जोन भी है जहां पे सेलर बैठा हुआ है, जहां पे ऑप्शन सेलर बैठा है। ऑप्शन सेलर क्या कर रहा है, जब भी प्राइस यहां पे आती है सेल कर देता है, बार बार सेल कर देता है। यहां पे, यहां पे भी देखो, यहां पे भी देखो, सेल कर दे रहा है। तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि ऑप्शन सेलर जो बैठा है वो ऊपर बैठा है, उस प्राइस को सेल कर दे रहा है वहां से, है ना। तो उससे क्या हो रहा है, प्रीमियम नीचे आ रहा है। लेकिन हम क्या करेंगे, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आपको एक और ट्रेंड लाइन ड्रॉ करनी है जो कि ऊपर से आएगी कुछ इस तरीके से। अब ये कैसे करेंगे साहब, ये आपको बैक की कैंडल स्टिक्स देखनी है जहां से गिरा है ये प्रीमियम। जैसे कि यहां से गिरा है, यहां से गिरा है तो एक मैं यहां से ले लूंगा टच और एक टच मैं यहां से ले लूंगा, तो ये हमारा डबल टॉप हो गया इस प्रीमियम का। डबल टॉप हो गया का मतलब है ये एक सप्लाई जोन है, ये डिमांड जोन नहीं है, सप्लाई जोन है। इन केस मार्केट अब ऊपर निकलता है, मार्केट अब ऊपर निकलता है, तो जैसे ही ऊपर निकलेगा तो इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट मिलेगा आपको, इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट मिलेगा। कहां मिलेगा, नियर 180 के आसपास। प्राइस क्या चल रही है अभी, 170, 180 के आसपास आपको मिलेगी। इसमें क्या ब्रेकआउट। कैसे पता चलेगा? पता ऐसे चलेगा कि जब भी ये प्राइस, इस पर्टिकुलर प्रीमियम की प्राइस ऊपर निकलती है 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे ऊपर निकलती है, तो मैं क्या करूंगा, मैं तुरंत, जैसे इनकेस मान लो नेक्स्ट कैंडल ही ऐसे चली गई ऊपर, तो मैं वेट करूंगा। ऐसे नहीं कि ऊपर गई भैया वो तो निकल गई ट्रेंड लाइन के ऊपर, लाओ बाई कर लेता हूं, राइट टाइम एंट्री हो गई मेरी, आर फॉर्मूला काम कर गया यहाँ पे। नहीं, ऐसे नहीं करेगा। आपको यह देखना है कि 15 मिनट की टाइम फ्रेम की जो कैंडल है क्या वो बिग है, बड़ी है। अगर बड़ी है तो थोड़ा और रुक जाओ, राइट टाइम एंट्री मिलेगी, डोंट वरी, थोड़ा और रुक जाओ। बड़ी नहीं है, छोटी है, यहां पे कुछ इस तरीके से आई और क्लोज कर दी ऊपर। दूसरी वाली जो कैंडल 15 मिनट की स्टार्ट होगी, ये इस कैंडल के ऊपर होनी चाहिए। जैसे ही ऊपर एक दो टिक का मतलब है एक दो सेकंड ऊपर रहती है, जैसे टिक आता है ना 1 2 3 ऐसे टिक आता है ना, ऊपर नीचे होते हैं ना, ऊपर नीचे ऐसे, तो जैसे ही आपको दिखे कि 2 3 4 सेकंड या 10 सेकंड इस प्रीमियम के ऊपर ही, इस कैंडल के ऊपर ही, ब्रेकआउट के ऊपर ही निकल रही है, that is your R formula, right time entry, right time entry, आपकी राइट टाइम एंट्री हो गई। अब चलो ये तो पता चल गया साहब कि राइट टाइम मेरी एंट्री हो गई, तो मेरा अब टारगेट क्या होगा वो मैं आपको होल्ड पे बताऊंगा। एच जो फॉर्मूला है ना लास्ट वाला, उस पे बताऊंगा। अभी आपकी एंट्री हो गई, एंट्री करना आप सीख गए, ठीक है। स्टॉप लॉस की बात कर लेते हैं, तो स्टॉप लॉस इसका नियर यहीं कहीं आएगा 160 रुपीज के आसपास, क्योंकि इसमें एक घंटे का भी अच्छा सपोर्ट है और 15 मिनट पे भी अच्छा सपोर्ट है, तो आपकी राइट टाइम एंट्री हो चुकी है। अब आपको एक टेंशन खत्म हो गई कि मैंने ये जो ट्रेड ली है विद द कैलकुलेशन ली है, मुझे 5 मिनट का समय लग गया इस ट्रेड को पकाने में, पकाने में लग गया 5 मिनट का समय। मैंने तो आपको ज्यादा समय ले लिया आपका बताने में, लेकिन जब आप करोगे तो 5 मिनट में हो जाएगा। <clears throat> तो आपकी राइट टाइम एंट्री हो चुकी है। अब चलते हैं हम कौन से फॉर्मूले पे, दूसरे फॉर्मूले पे, जिसका नाम है क्या, S, S, S for, S for, अभी बताता हूं मैं एस फॉर क्या होता है, एस फॉर, एस से कैसे काम चलेगा। तो राइट टाइम एंट्री तो आपकी हो चुकी है, अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी ध्यान देना। अभी लास्ट वाला जो फॉर्मूला है ना एच, वो आपको बताएगा टारगेट भी, और वो आपको बताएगा कितनी देर भी होल्ड कर सकते हो आप, वो ये भी बताएगा। तो चलिए उस पर चलते हैं हम। एस फॉर्मूला को समझने से पहले हमें थोड़ा बिगनर्स का भी ख्याल रखना है। भाई बिगनर्स हैं वो ट्रेंड लाइन नहीं लगा पाते हैं, नहीं पता चलता है कि सब साहब जो है 3 टच लें, 2 टच लें, 10 टच लें, 20 टच लें, बिग का टच लें या बॉडी का टच लें, नहीं समझ आता है बहुत लोगों को, ठीक है। तो उनके लिए मैं एक इंडिकेटर सजेस्ट करूंगा, एक ईएमए सजेस्ट करूंगा, मैं यहाँ पे लगा के आपको दिखाता हूं, जो कि है आपका मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल, ये है। और ये किस वैल्यू पे आप पे आप पे ज्यादा सूट करेगा वो भी बता देता हूं। ये मैं कुछ इस तरीके से लगा लेता हूं, ये लग चुका है और लगने के बाद यहाँ पे बाय डिफॉल्ट जो है आपका ये 9 EMA लगा है। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, हमें इसकी थोड़ी सी सेटिंग में छेड़छाड़ करनी है। वो कौन सी सेटिंग रखनी है आपको, यहाँ पे मैं सजेस्ट करूंगा 20 EMA। कौन सा EMA?
20 EMA, 20 EMA डाल देंगे, 9 की जगह यहाँ 20 डाल देंगे और ओके करेंगे। ओके करने के बाद ये आपका लग चुका है। अब चलो ट्रेंड लाइन पे आपका एक घंटे पे सपोर्ट, अब हम फिर से वही प्रोसेस फॉलो करेंगे। ये बिगनर्स के लिए है, ध्यान देना, ये बिगनर्स के लिए है। जो प्रो है वो ट्रेंड लाइन फॉलो करें, ट्रेंड लाइन ज्यादा अच्छा काम करती है, पर बिगनर्स जब तक बिगनर है तब तक वो अपना ईएमए से भी काम चला सकता है। तो अब हमें क्या करना है, <clears throat> हमें वही सेम फॉलो करना है। कैसे फॉलो करना है, हम पहले हमने क्या किया था, एक घंटे के टाइम फ्रेम पे गए थे। एक घंटे के टाइम फ्रेम पे जाने के बाद हम देखेंगे कि इस प्रीमियम का एज पर ईएमए क्या सपोर्ट निकल रहा है। तो क्या निकल रहा है आपके सामने, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो नियर 160 के आसपास ही इसका भी निकल रहा है, जो कि हमारा निकल रहा था ट्रेंड लाइन के अकॉर्डिंग। किसके अकॉर्डिंग? ट्रेंड लाइन के अकॉर्डिंग। तो ईएमए के अकॉर्डिंग भी हमारा 160 के आसपास ही हमें देखने को मिल रहा है। एक चीज क्लियर हो गई आपकी। अब दूसरा प्रोसेस क्या था, दूसरा प्रोसेस साहब था, उसके बाद हमें जाना था फिफ्टी फिफ्टी मिनट के टाइम फ्रेम पे। कितने मिनट के टाइम फ्रेम पे? 50 मिनट के टाइम फ्रेम पे। तो मैं 50 मिनट के टाइम फ्रेम पे फिर से जाता हूं और यहां पे भी देखता हूं कि मेरी एंट्री कैसे अब यहां से बनेगी एज पर ईएमए। तो अब हमें एक ईएमए भी बता रहा है कि हमारा ये सपोर्ट है, ये हमारा सपोर्ट है, हमारी राइट टाइम एंट्री एबव 180 है। कैंडल की क्लोजिंग के बाद हमारी राइट टाइम एंट्री एबव 180 के ऊपर है। तो आप सेम ट्रेंड ट्रेंड लाइन से भी कर सकते हैं और ईएमए से भी आप इस मेथड को यूज कर सकते हैं। कौन सा? राइट टाइम एंट्री का। तो ये राइट टाइम एंट्री आपकी हो चुकी है। अब चलते हैं हम लोग समझ लेते हैं एस फॉर्मूला को। एस फॉर्मूला क्या है और वो कैसे काम करता है। अब देखिए एस से मेरा तात्पर्य एस से ये है कि S for stop over trading. वैसे मैं आपको बताऊं, ये एक ऐसी लाइलाज बीमारी है स्टॉप ओवर trading, जो कि पुराने जमाने में पहले चलती थी ना टीबी की बीमारी, जिसका इलाज नहीं था गवर्नमेंट के पास में, डॉक्टर्स के पास में भी नहीं था। फिर वो धीरे धीरे आया। कैंसर की कैंसर का कोई इलाज नहीं था, वो धीरे धीरे इलाज आया। ऐसे धीरे धीरे चीजें ये भी आएंगी। तो इसका कोई इलाज नहीं है, लेकिन मैं आपको जो फॉर्मूले की बात इसमें करूंगा उससे आपकी ये कम हो जाएगी, गारंटेड कम हो जाएगी। कैसे कम होगी कि पहला हमारा फॉर्मूला कौन सा था? पहला फर्स्ट फॉर्मूला हमारा था R, R means right time entry, ठीक है, ये मैं ऐसे लिख दे रहा हूं। ये पहला हमारा जो फॉर्मूला था आर, इसमें जब ये फॉर्मूला कोई भी ट्रेड लेने से पहले आप किस फॉर्मूले का यूज करेंगे, इसी फॉर्मूले का यूज करेंगे आर का। और जब आर का यूज करें तो कम से कम पांच मिनट का टाइम तो लेंगे ही, एटलीस्ट कम से कम पांच मिनट का टाइम तो आप लेने वाले ही हैं।
इस फॉर्मूला को यूज करने के लिए। कम से कम पांच मिनट का टाइम टाइम तो लेने वाले हैं। तो जब हम पांच मिनट का टाइम एक ट्रेड में लेंगे, कम से कम पांच से दस मिनट का टाइम आप ले लोगे, मुझे पता है, जब आप इस फॉर्मूले को यूज करोगे तो आपकी ओवर trading है, जो ये एस फॉर्मूला है, ये ऑटोमेटिक काम करना चालू कर देगा, ऑटोमेटिक। क्योंकि जब भी आप किसी ट्रेड में टाइम लेंगे, एनालिसिस करेंगे, आर फॉर्मूला का यूज करेंगे, आपको टाइम मिलेगा, सोचने समझने की क्षमता मिलेगी, ओवर trading बंद हो जाएगी आपकी ऑटोमेटिक। ये धीरे धीरे होगा, ये प्रोसेस से होगा। जैसे कि आपको डॉक्टर साहब भी तो देते हैं, डॉक्टर साहब आपकी कितनी दवा देते हैं? तीन टाइम की दवा देते हैं आपको, ज्यादा से ज्यादा उड़ते उड़ते चौबीस घंटे में तीन टाइम की। भाई सुबह खा लेना, शाम खा लेना और दोपहर खा लेना। लेकिन हम लोग क्या है, trading में तीन टाइम की दवा नहीं लेते, हम लोग ले लेते हैं चालीस टाइम। मैंने तो बहुत लोगों को देखा भाई साहब सौ सौ ट्रेड, सौ सौ ट्रेड। अब ये बताइए, जब आप सौ सौ टाइम की दवा लोगे तो रिएक्शन नहीं करेगा बॉडी में? करेगा कि नहीं करेगा? तो जब करेगा तो जानते हो, तो फिर डॉक्टर साहब की बात मानो ना, तीन टाइम की दवा लो, मतलब कि तीन trades, three trades in a day, three trades. और हर ट्रेड में ये फॉर्मूला यूज करो, हर ट्रेड में, एवरी ट्रेड में आर फॉर्मूला लगाओ ही लगाओ। इसलिए लगाओ कि आपकी ये जो बीमारी है ये धीरे धीरे खत्म हो जाएगी, गारंटी से, गारंटी से खत्म हो जाएगी। तो ये है एस फॉर्मूला। अब चलते हैं हम लोग एच फॉर्मूला पे और उसको समझ लेते हैं कि एच फॉर्मूला कैसे हमारा काम करता है। एच से मेरा जो तात्पर्य है वो है होल्ड फॉर मैक्स। अभी ये मैं चार्ट पे भी बताऊंगा आपको कैसे आप होल्ड फॉर मैक्स करते हैं। मैं मान के चलता हूं कि मैंने जब एक सौ अस्सी रुपए पे कोई एंट्री ली किसी भी ट्रेड में, एक सौ अस्सी रुपए के आसपास, मैं देखता हूं कि जैसे ही ये प्रीमियम एक सौ नब्बे पहुंचता है, एकदम मेरे पेट में खलबली हो जाती है, खलबली मच जाती है पेट में। और दस पॉइंट बुक करो, बुक करो, बुक करो, बुक करो, दस पॉइंट बुक करो, मैक्स नहीं कर पाते होल्ड। अभी मैं आपको चार्ट पे बताऊंगा, आपकी ये प्रॉब्लम भी रिजॉल्व हो जाएगी। आप मैक्स होल्ड करना, ये जो फॉर्मूला एच वाला है ना, इसको यूज करके आप मैक्स profit बनाने चालू कर देंगे। आपको सौ टाइम की दवा खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हो जाएगी बंद ऑटोमेटिकली, ट्रस्ट मी। तो आपको क्या करना है, इसके लिए मैं चार्ट पे चलता हूं होल्ड फॉर मैक्स के लिए, और चार्ट पे मैं आपको बताता हूं कि ये फॉर्मूला आपका कैसे काम करेगा। अब देखिए, आपने एंट्री कहां ली, अबव एक सौ अस्सी। अब आपको ये नहीं पता है कि साहब अगर ये प्रीमियम ब्रेकआउट दिया है तो जाएगा कहां तक, ये नहीं मालूम आपको। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको होल्ड फॉर मैक्स जो फॉर्मूला यूज करना है वो कैसे करना है कि आपको ये देखना है, पुराना थोड़ा सा बैक उठा के एक घंटे का टाइम फ्रेम पे देख लो या पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे देख लो, ये देख लो कि ये प्रीमियम लास्ट कहां से गिरा था।
लास्ट कहां से गिरा था ये देख लो। तो मुझे यहां पे दिखाई दे रहा है कि यहां से इसकी बिकवाली आई थी जो कि 220 के आसपास है, 220, 220 रुपए के आसपास है। अब आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले गांठ बांध लेनी है कि जब भी मैं किसी ब्रेकआउट पे एंट्री लूंगा, किसी भी प्रीमियम के ब्रेकआउट पे एंट्री लूंगा, तो मुझे कम से कम hold for max H formula पे काम करना ही करना है। मतलब कि 220 तक होल्ड करना ही करना है, बेशक ये प्रीमियम 190 पे जाए और फिर वापस आके आपका 160 वाला एसएल ट्रिगर करा दे, करा दे। एसएल से डीमैट अकाउंट खत्म नहीं होते, एसएल से कैपिटल जीरो नहीं होता। एसएल बहुत अच्छी चीज है, ध्यान रखना, पर आपका एसएल आपको पता होना चाहिए। बहुत लोगों को पता ही नहीं होता, वो ट्रेड चली आ रही है सीधी धड़धड़ाती एकदम एक्सप्रेस की तरह, 100 पे खरीदे थे, 30 आ गई, 20 आ गई, 10 आ गई, फिर भी दिल में है कि भाई बच सकते हैं, 5 आ गई, एक्सपायरी वाले दिन मर गई, खत्म हो गई। आपने नहीं काटा, एनएससी ने कहा कि इसकी काट ही दो ये ट्रेड, नहीं तो ये 5 पैसा भी नहीं रहेगी, सेटलमेंट कर दिया। तो आपको पता होना चाहिए कि आपका स्टॉप लॉस कहां है, वो आप एक घंटे के टाइम फ्रेम पे फर्स्ट क्लास का निकाल सकते हैं, फर्स्ट क्लास का स्टॉप लॉस। तो आपको ये करना ही करना है। क्यों बोल रहा हूं ये करना है, इसलिए बोल रहा हूं कि मैं मान के चलता हूं एक महीने में आप 50 ट्रेड करोगे, 50 ट्रेड करोगे एक महीने में, ठीक है। इन 50 ट्रेड्स में आपका ये जो एच फॉर्मूला है ये कम से कम 30 और 35 ट्रेड्स में काम आएगा ही आएगा, कम से कम, ताकि आप मैक्स profit ले सको। बहुत लोग 190 पे निकल जाए, निकल जाएंगे, बाकी के मैक्स 130 20 पॉइंट्स आपने मिस कर दिए, मिस कर दिए। तो आपको इससे बचना है, इससे बचना है और ये चीज आपको अप्लाई करनी है। अब मैं मान के चलता हूं कि हो सकता है इस प्रीमियम का 225 के ऊपर भी कहीं से बिकवाली हो, तो अगर मेरा टारगेट 225 का आ रहा है और मुझे दिख रहा है कि अभी और दम है बाजार में, तो हम नेक्स्ट जो टारगेट हमारा 250 का अगर निकल रहा है, कहीं से गिरा है अगर ये प्रीमियम, तो हम 250 तक जाने की कोशिश करेंगे। फिर ऐसे अपना ट्रेल हम कर लेंगे 225 पे। कम से कम जो होल्ड फॉर मैक्स वाला हमने फॉर्मूला लगाया उसका टारगेट ये आ रहा है 225, इस तक का तो हम वेट करेंगे करेंगे कम से कम। ये चीज हो गई। अब एक चीज और मैं थोड़ा सा आपको बता दे रहा हूं, बहुत बार आप देखेंगे <clears throat> बहुत बार आप देखेंगे कि आपने जैसे ही मार्केट खोला ये 180 का प्रीमियम ब्रेकआउट करके ऐसे चला गया 190 अब्बे के आसपास, ठीक है। तो 190 पे आपकी राइट टाइम एंट्री नहीं है, ध्यान रखना, ये आपकी गलत एंट्री हो रही है अगर आप 190 पे बाई कर रहे हो। I have to wait, have to wait कि अगर ये रिटेस्ट करके फिर से इसी जोन में आता है 180 के आसपास तो मैं एंट्री ले लूंगा, नहीं तो जाने दो, मैं कोई दूसरी ट्रेड देखूंगा। ऐसा थोड़ा ही है कि एक ही ट्रेड है, एक ही बाजार है, एक ही इंडेक्स है, अभी तो चार और आ रहे हैं नए।
चार और आ रहे हैं नए अभी ऑपरेटर्स के लिए। हम रिटेलर्स को बर्बाद करना है ना, ऑपरेटर्स के लिए आ रहे हैं, भर के क्वांटिटी मार दिया करेंगे जैसे मिड कैप में होता है। अच्छा खासा ट्रेड कर रहा है, सरासर सर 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 चलाया नीचे, डुबा दिया लोगों को। तो <clears throat> उनसे बचना है आपको। तो I hope ये फॉर्मूलास आपको अच्छे लगे होंगे, कमेंट करके जरूर बताना, इंप्लीमेंट करना, एक हफ्ते करके देख लो इस पे काम, ना रिजल्ट अगर मिले तो कमेंट करके बता देना कि एक हफ्ते बाद। बाकी अगर आपने हमारा मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार का वीडियो नहीं देखा है, कैंडल स्टिक का वीडियो नहीं देखा है, तो वो भी प्लेलिस्ट में पड़ा है, उसको भी देखिए, वो भी बहुत काम का है। चलिए अब मैं इसको क्लोज करता हूं। I hope आपको बहुत अच्छा लगा होगा, कमेंट्स करके जरूर बताइएगा, उससे हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है कि हम थोड़ा सा और आपके लिए कुछ अच्छे अच्छे फार्मूलास ऐसे निकाल के लेके आए। धन्यवाद फॉर वॉचिंग this video.